हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Eastern Railway की तरफ से आपका 2023 के अंतर्गत एक नया रेलवे का भर्ती का Notification रिलीज कर दिया गया है। और ये जो Notification रिलीज किया गया है आपका cultural quota के तहत भर्ती का Notification आया है। तो फाइनली आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि cultural quota के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगा जाता है, कौन कौन से सर्टिफिकेट वाले लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे बड़ा बात cultural quota का ये होता है या फिर स्पोर्ट्स कोटा का भर्ती का ये इसमें फायदा देखने को मिलता है, इसमें कि जीरो एकदम आपका कॉम्पिटिशन जो लेवल है एकदम जीरो होता है और इसमें आपका ईजिली से सिलेक्शन हो जाता है रेलवे का परमानेंट वैकेंसी के रूप में। जिसमें अगर बात करें तो 10th+ITI वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, 10th+NAC, NAC का मतलब होता है कि नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता देता हूं कि टेंथ प्लस टेंथ के बाद जितने भी कैंडिडेट रेलवे से अप्रेंटिसशिप किए हैं, जैसे आपका बीएलडब्ल्यू में कि टेंथ बेसिस पे निकलता है, पीएलडब्ल्यू में, पीएलडब्ल्यू के बाद अगर इधर बात करें तो आईसीएफ वगैरह में भी टेंथ लेवल पे निकलता है। तो जहां जहां टेंथ लेवल फ्रेशर वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, अगर वहां से आपने अप्रेंटिसशिप किया तो भी आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। और इसके साथ साथ 12th pass वाले कैंडिडेट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो के आगे जानेंगे कि क्या क्या और यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा गया है। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि इसी तरह भर्ती का इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचते रहे। इसका जो Notification का pdf है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करके आप भी फाइनली जरूर से जरूर एक बार रीड कर लीजिएगा। अगर आप एलिजिबल, एलिजिबल हुए तो जरूर से जरूर इसका फॉर्म अप्लाई करिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर भी आपको बहुत सारे अपडेट देखने को मिलते रहते हैं टाइम टू टाइम। तो देखिए इसका Notification को डाउनलोड करने के लिए आप railway recruitment cell Eastern Railway के ऑफिशियल साइट पे आने के बाद आपको यहाँ पे एक नोटिस बोर्ड का ऑप्शन मिलेगा। आपको फाइनली नोटिस वाले बोर्ड पे कर देना है क्लिक, और जैसे ही नोटिस बोर्ड पे आप क्लिक करेगा तो आपके सामने जितने भी लेटेस्ट यहाँ पे Notification रहेंगे, चाहे आपका ज्वाइनिंग के रिगार्डिंग, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग, कोई नया अप्रेंटिसशिप आता है उसका, या फिर कोई परमानेंट वैकेंसी आता है उसका, सारा का सारा Notification आपके सामने आ जाएगा। और जैसे देखिए यहाँ पे जो Notification का बात करें आपका cultural quota के तहत, वो भी आपको फर्स्ट में ही यहाँ पे दिखाई देगा सबसे टॉप में कि requirement against cultural quota open advertisement 22 and 23 along with relevant annexure. तो यहाँ पे फाइनली क्लिक करेगा तो जो, जो भी आपका Notification होगा वो आपके सिस्टम, फोन में, लैपटॉप में, पीसी में डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए Notification को डाउनलोड करते हैं और फटाफट Notification पे चलते हैं और देखते हैं क्या क्या आपको उसमें बताया गया है। तो जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख रहे हैं कि Eastern Railway railway recruitment cell के ऑफिशियल Notification जो आपका cultural quota के तहत रिलीज किया गया, फाइनली हम ऑफिशियल Notification पे आ गए। आपका वेबसाइट देखिए, वेबसाइट का भी लिंक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और cultural quota notification number R R C oblique Eastern Railway oblique cultural quota notification number आपका 2223 यहाँ पे देखने को मिलेगा ओपन एडवर्टाइजमेंट के तहत, जिसमें आपको यहाँ पे सबसे पहले हम आपको बता देते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में कि कब से आपका ऑनलाइन अप्लाई होगा, कब से लिंक एक्टिव होगा, लास्ट डेट वगैरह क्या है। तो सबसे पहले देख लीजिए कि date of publication of notification on website 4/1/2023 के डेट में आपका पब्लिक किया गया। वहीं अगर बात करेंगे कि opening date and time for online application, तो देखिए 5/1/2023 सुबह 10 बजे से सभी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करेंगे जो जो एलिजिबल होंगे। पर अप्लाई करने से पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिए कि फाइनली कौन कौन सा सर्टिफिकेट होल्डर यहाँ पे आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर यहाँ पे बात करेंगे तो closing date and time for online application तो चार दो दो हज़ार तेईस मतलब चार फरवरी तक सभी शाम के साढ़े छः बजे से पहले पहले तक आप कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद देखिए written test tentatively schedule in February में आपका इसका रिटन टेस्ट होगा। और उसके बाद आपको बताया गया है कि date of written test and other stage of requirement process shall be estimated from the time to time through the official website of RRC. तो जो भी आपका एग्जाम के बाद जो भी प्रोसेस होता है आपका रिक्वायरमेंट का, वो आपका टाइम टू टाइम यहाँ पे अपडेट किया जाएगा। चलिए उससे पहले आपको हम यहाँ पे दिखा देते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में, ठीक है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको क्या बोला गया है वो सबसे पहले आप सभी कैंडिडेट अच्छे से समझ लीजिए कि essential qualification, minimum educational qualification and cultural qualification दोनों आपके पास होना चाहिए। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी और इसके साथ साथ आपको कल्चरल क्वालिफिकेशन भी। तो चलिए सबसे पहले मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का बात कर ले तो आपका देखिए पास ट्वेल्थ ट्वेल्थ और its equivalent examination with not less than 50% marks in the aggregated from government recognized in education board. कहने का मतलब है कि सिंपल 12th pass वाले कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, पर उनका जो 50% से मार्क्स है वो कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपको क्या बोला गया है कि अपॉन दी, मतलब आपका एस सी, एस टी और E W S, P W D candidate के लिए यहाँ पे 50% मार्क्स कंपल, कंपलसरी नहीं है। अगर 50% से कम भी है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या बताया गया है कि having higher qualification from UGC recognised university, ऐसे कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते जिसका हायर एजुकेशन है। हायर एजुकेशन वालों को यहाँ पे मौका नहीं दिया गया। उसके बाद आपको क्या बोला गया है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका 10th pass from recognised board plus act apprenticeship ITI approved by NCVT diploma in engineering is not considered alternate higher qualification. कहने का मतलब है कि अगर आपने 10th+ITI किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो 10th+NAC का सर्टिफिकेट, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट है आपके पास तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पर इन सब के बदले अल्टरनेट में आपको डिप्लोमा का अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो ऐसे कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ऐसे कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या बोला गया है कि degree diploma certificate in respective discipline only from government recognised university और इंस्टीट्यूट। तो इतना सारा आपको क्वालिफिकेशन आपको डिफरेंट डिफरेंट आपको देखने को मिला डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट के लिए। आप चलिए बता देते हैं कि कौन कौन सा यहाँ पे कितना पोस्ट वगैरह है वो सभी आप देख लीजिए। तो टोटल यहाँ पे बात करें पोस्ट का तो आप, आपको यहाँ पे दो वैकेंसी सिर्फ देखने को मिल रहा है। जी हाँ, ये सब में बहुत कम वैकेंसी रिलीज किया जाता है इसलिए क्योंकि यहाँ पे आप, यहाँ पर जो कॉम्पिटिशन वो बहुत ही कम है। यहाँ पे बात करें तो group C in suitable post level two in pay matrix of CPC seven CPC के तहत आपका उन्नीस सौ रुपये ग्रेड पे होने वाला है। अगर वहीं बात करें तो फ्लूटिस्ट और आपका भारतनाट्यम डांसर फीमेल के तहत आपका दो पोस्ट निकाला गया है।
उससे पहले अगर यहाँ पे बता देते हैं कि आपको ओपनिंग वगैरह हो गया, डिटेल ऑफ क्वालिफिकेशन देख लिए, और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताया गया जो भी हम दिखा देते हैं आपको। देखिए कि यहाँ पे बोला गया है the candidate having no cultural qualification need not to apply. ठीक है, कहने का मतलब है कि आपके पास अगर कल्चरल का कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है, cultural quota का आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप फॉर्म अप्लाई नहीं करिए, नो नीड टू अप्लाई। कहने का मतलब है कि आपकी, आपका फॉर्म का यहाँ पे कोई भी जरूरत नहीं है, आपको फॉर्म अप्लाई करने का नहीं तो सीधा सीधा आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। cultural quota, कल्चरल भर्ती का मतलब होता है कि कल्चरल का कोई ना कोई आपके पास प्रमाण होना चाहिए कि आप कल्चरल विभाग से यहाँ पे कल्चरल विभाग से यहाँ पे कुछ भी किए हैं, जो भी आपके पास सर्टिफिकेट वगैरह है उस फाइनली यहाँ पे जो डिसिप्लिन आपको यहाँ पे दिया गया फ्लूटिस्ट और भारतनाट्यम डांसर में, तो इस तरह का सर्टिफिकेट होल्डर यहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें तो आपको एज रिलैक्सेशन वगैरह देखने को मिल रहा है। अनरिजर्व का आपका 18 से लेकर 30 साल तक रहेगा, जो अनरिजर्व में अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी में आपको 3 साल का, एसटी एससी में 5 साल का, सेम आपका अप्रेंटिसशिप का रूल यहाँ पे एज के लिए अपनाया गया है। उसके बाद एक्सटेंड ऑफ एज रिलैक्सेशन वगैरह हम सारा बता दिए आपको। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करते हैं रिक्वायरमेंट प्रोसेस क्या है, तो आपका सबसे पहले यहाँ पे रिटन टेस्ट होने वाला है। आप टोटल मार्क्स यहाँ पे देख सकते हो कि 50 नंबर का आपका रिटन टेस्ट होने वाला है। उसके बाद अगर यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट आपका, तो assessment of talent in the applied discipline. आप जिस भी डिसिप्लिन में अप्लाई करोगे उसमें आपका टैलेंट का टेस्ट होने वाला है, जिसमें आपका टोटल 35 और 15, मतलब टोटल आपका 100 का एग्जाम होने वाला है, टोटल रिटर्न और आपका असेसमेंट वगैरह मिलाकर। उसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पे रिटर्न आपका जो होगा हिंदी इंग्लिश दोनों में बाइलिंगुअल होने वाला है। नेक्स्ट आपको देखते हैं कि यहाँ पे क्या क्या बताया गया। एग्जामिनेशन फीस वगैरह भी आपको लगने वाला है, वही पुराना नियम, अनरिजर्व ओबीसी का 500, एस टी एस और फीमेल कैटेगरी 250 लगने वाला है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें तो डॉक्यूमेंट आपको क्या क्या अपलोड करने हैं तो देख लीजिए, सभी यहाँ पे रिलेवेंट डॉक्यूमेंट बताया गया है। और ये जो पीडीएफ फाइल है आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड करके देख सकते हैं कि जो जो लोग एलिजिबल होंगे जरूर से जरूर अप्लाई करिएगा। जो लोग एलिजिबल नहीं होंगे, जिनके पास यहाँ पे सिंपल सा पहले बता दे रहे कि कल्चरल यहाँ पे कोटा के तहत कोई भी आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है, कोई भी प्रमाण नहीं है, तो आपको अप्लाई करने का कोई भी यहाँ पे जरूरी नहीं है। आप मत अप्लाई करेंगे, नहीं तो फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाएगा, झूठ मूठ का आपका पैसा और टाइम सारा बर्बाद हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको बताया गया कि step to submit online application कैसे कैसे करके सबमिट करना, उन सभी के बारे में यहाँ पे बताया गया। और देखिए सबसे ज्यादा जो इन बातों पर आपको ध्यान रखना है कि इनवैलिड एप्लीकेशन, किन किन गलतियों के कारण आपका यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट किया जा सकता है, तो इन सारी सावधानी को आपको बरतते हुए चलना है। बाकी देख लेते हैं कि और इसमें इंपॉर्टेंट क्या क्या बताया गया। तो एनेक्सर वगैरह देख सकते हैं कि आपका S C S T O B C E W S caste format का आपको यहाँ पे इसके तहत एनेक्सर वगैरह मिल जाएगा, तो यहाँ से एनेक्सर को डाउनलोड करके आप यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट बना सकते हैं। तो चलिए यहीं पे करते हैं वीडियो को एंड। वीडियो को एंड करने से पहले अभी टोटल रेलवे का चार अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया दस हज़ार तीन सौ छत्तीस पोस्ट पर टोटल मिला के। तो जो लोग भी फॉर्म अप्लाई नहीं करे जल्दी से जल्दी कर दीजिएगा। हम एक बार शॉर्ट बता देते हैं, Eastern Railway का हो गया, South Eastern Railway का हो गया, साउथ सेंट्रल रेलवे का हो गया, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का हो गया। अभी यहाँ पे बात करें तो ईस्ट सेंट्रल रेलवे का भी आने वाला है, ईस्ट कोस्ट सेंट्रल रेलवे का भी अभी जो आपका अप्रेंटिसशिप है वो अभी कमिंग सुन में, तो बहुत जल्दी इन सभी का नोटिफिकेशन भी आपको मिलने वाला है। तो आपको अगर इसके रिगार्डिंग वीडियो नोटिफिकेशन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा। इसके रिगार्डिंग अगर आपका कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी जय हिंद जय भारत।